पीलू जैन ललितपुर उत्तर प्रदेश से आपके श्री चरणों में त्रिवार नमोस्तु पूर्वक पूछ रहे हैं। महाराज श्री, ज्योतिष विद्या के अनेक भेद हैं, हस्त विद्या हम सभी जानते हैं, निमित्त ज्ञान से भी बहुत सारी चीज़ें बतलाई जाती हैं, लेकिन वर्तमान में अनेक प्रकार के ज्योतिषी स्वर विद्या को बहुत प्रमुखता दे रहे हैं। तो ये स्वर विद्या, स्वर विज्ञान क्या जैनागम में इसका वर्णन है, जैनागम के किसी अंग में वर्णन है, या कहाँ से यह स्वर विज्ञान आया है, और इसकी प्रक्रिया जो होती है वो सकारात्मक है, सही है, सटीक है, या ऐसे ही है?
देखिए, स्वर साधना एक प्राचीन साधना है। जैन साधना में भी इसका स्थान है। ज्ञानार्णव में इसका उल्लेख है। लेकिन ये साधना बड़ी गुप्त साधना है। मैंने खुद तीस वर्षों तक इसकी साधना की, लेकिन आजकल इसका लोगों ने व्यापार बना दिया। लोग इसका प्रशिक्षण देने लगे, ये कतई उचित नहीं है। हम जब भी कोई अच्छी साधना करें तो उसे साधना के भाव से करें और सही गुरु से करें। आजकल जितना प्रोफेशनलिज्म बढ़ रहा है उससे इन सब साधनाओं की पवित्रता खंडित हो रही। और एक बात जो मैं अपने अनुभव से बताता हूँ, कर्म के आगे न ज्योतिष काम करता है न स्वर काम करता है। जब सारे उदय खत्म होते हैं तो केवल कर्मोदय आता है। और मेरा अनुभव ये बताता है कि मनोबल ऊंचा है तो तुम्हें किसी ज्योतिष की ज़रूरत नहीं, किसी स्वर की ज़रूरत नहीं, किसी अन्य साधना की ज़रूरत नहीं। मनोबल से काम करो, परिणाम अच्छा आएगा। इसलिए इन ठटकर्मों में ज़्यादा मत पड़ो। मैं जिस शब्द का प्रयोग कर रहा हूँ आपको अटपटा लगेगा, लेकिन मैं अपने अनुभव से बता रहा हूँ। मैंने तीस साल तक स्वर की साधना की और आज दुनिया में बहुत से स्वर के ज्ञाता है ना, उनने कहीं ना कहीं से मुझसे संपर्क करके कुछ बातें सीखी भी है। पर जिस तरीके से इसका प्रचार प्रसार किया जा रहा है, मैंने उन लोगों को मना भी किया, ये कतई प्रोत्साहन के योग्य नहीं है। और उसके बाद आज मैं अपने अनुभव से कहता हूँ, मनोबल बहुत बड़ी ताकत है। एक समय था मैं जब ज्योतिष और मुहूर्त को भी देखता था, एक समय तक मैं स्वर का पूरा प्रयोग करता था। अब आज एक अवस्था है जब मेरे लिए सब गौण है, मैं अपना सारा काम अपने मनोबल से करता हूँ और ज़्यादा सफल महसूस करता हूँ।
उससे अपने आप को ज़्यादा सफलीभूत महसूस करता हूँ। इसलिए इन सब चीज़ों में दिमाग खपाने की जगह अपने लक्ष्य की पूर्ति के प्रयत्न में अपनी शक्ति लगानी चाहिए तो ज़्यादा अच्छे परिणाम आएंगे। लोगों का मनोबल कमज़ोर है, इच्छा शक्ति कमज़ोर है, तो तरह-तरह के बातों और माध्यमों का लोग आलम्बन लेने लगते हैं और कुछ संयोग से जुड़ जाते हैं तो लोग उसके मुरीद हो जाते हैं और कुछ नहीं होता तो फिर चलता है। इन सब चीज़ों में ज़्यादा उलझना मेरी राय में बहुत समयोचित नहीं है। और एक बात और बताऊं, दुनिया के जितने सफलतम लोग हैं उनके जीवन चरित्र को पढ़ना, वो कहीं इन सब चीज़ों में नहीं रखते। अशोक जी पाटनी ने अपने वंडर सीमेंट का एक्सपांशन किया, उसका बटन श्राद्ध के दिनों में किया, कनागतों में, जिसको आप लोग करे दिन कहते हैं, और शानदार चल रहा है। वो कोई मुहूर्त नहीं देखते। और आप देखिएगा तो जितने सफलतम लोग हैं, ये ज्योतिषी, वास्तु और दुनिया के विज्ञानियों और तांत्रिकों के चक्कर में वही पड़ते हैं जिनका मनोबल कमज़ोर होता है, आत्मविश्वास कमज़ोर होता है। उसको मजबूत बनाइए। स्वयं ज्योतिष शास्त्र इस बात को कहता है कि मनोबल के आगे कोई मुहूर्त काम नहीं करता। अपने भाव निर्मल रखिए, सोच ऊंची रखिए, इच्छा शक्ति को प्रबल बनाइए और जो काम करना है आत्मविश्वास से भरकर करिए, सारा काम होगा। और पहले ही मन में Shanka की शल्य रख लोगे तो कुछ भी नहीं होगा। इस बात को ध्यान रखें।